Hello students, good afternoon. YouTube channel India old age में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम इस वीडियो में गुप्त साम्राज्य का पतन तथा स्कंदगुप्त की मृत्यु के बाद के शासकों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इससे पहले वाले वीडियो में हमने गुप्त काल के बारे में बहुत सी सूचनाएं आप लोगों को वीडियो में दिखाई हैं, जैसे कि गुप्त काल की जो विशेषताएं हैं, गुप्त काल की जानकारी के साधन हैं, गुप्त काल में जो मंदिर थे उन उनसे संबंधित विशेषताएं हैं, और आपका जैसे इम्पोर्टेंट शासक हैं, समुद्रगुप्त है, चंद्रगुप्त सेकंड है, इन सब के बारे में हमने आपको अच्छे से पहले वाले वीडियो में दिखाया था। तो आप प्लेलिस्ट में जाके गुप्त काल में ये सब कुछ पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं गुप्त साम्राज्य का पतन तथा स्कंदगुप्त की मृत्यु के बाद के शासक। स्कंदगुप्त की मृत्यु के बाद गुप्त साम्राज्य का पतन प्रारंभ हो गया था। स्कंदगुप्त के बाद के शासकों का कालक्रम इस प्रकार से है, देखिएगा। पुरुगुप्त चार सौ सड़सठ से चार सौ छिहत्तर ईस्वी तक। यह कुमारगुप्त प्रथम का पुत्र था तथा स्कंदगुप्त का सौतेला भाई था। स्कंदगुप्त के कोई संतान नहीं थी, अतः उसके मरने के बाद सत्ता अपने आप ही पुरुगुप्त के हाथों में आ गई। परमार्थकृत वसुबंधु जीवन वृत्त के अनुसार पुरुगुप्त बौद्ध मतानुयायी था। पुरुगुप्त वृद्धावस्था में शासक बना था। उसके काल में गुप्त साम्राज्य का पतन प्रारंभ हो गया था। कुमारगुप्त द्वितीय, तो पुरुगुप्त गुप्त का उत्तराधिकारी कुमारगुप्त द्वितीय हुआ। सारनाथ से गुप्त संवत एक सौ चौवन अर्थात चार सौ तिहत्तर ईस्वी का उसका लेख मिला है, जो बौद्ध प्रतिमा पर खुदा हुआ है। यह निश्चित रूप से पता नहीं है कि वह स्कंदगुप्त का पुत्र था अथवा पुरुगुप्त का। सारनाथ लेख में भूमि रक्षति कुमार गुप्त उत्कीर्ण है। बुधगुप्त, कुमारगुप्त द्वितीय के बाद बुधगुप्त गुप्त साम्राज्य का शासक हुआ। नरसिंह गुप्त बालादित्य, यह बुधगुप्त का छोटा भाई था। भानुगुप्त, भानुगुप्त का एरण से एक प्रस्तर लेख प्राप्त हुआ है। वन्यगुप्त, इसके विषय में जानकारी का मुख्य स्रोत गुणधर, जो बांग्लादेश के कोमिला में स्थित है, का ताम्रपत्र है, जो गुप्त संवत एक सौ अट्ठासी अर्थात पाँच सौ सात ईस्वी का है। नालंदा से उसकी एक मुहर मिली है जिस पर महाराजा धीराज का विरुद्ध अंकित है। कुमारगुप्त तृतीय, नरसिंह गुप्त के बाद उसका पुत्र कुमारगुप्त तृतीय मगध का राजा बना। तो यह तो थे स्कंदगुप्त के बाद के शासक। और अब हम पढ़ते हैं गुप्त साम्राज्य का पतन के कारण। गुप्त साम्राज्य का पतन क्यों हुआ?
सॉरी। गुप्त साम्राज्य का अंतिम महान शासक स्कंदगुप्त की चार सौ सड़सठ ईस्वी में मृत्यु हो जाने के बाद गुप्त साम्राज्य का पतन तेजी से हुआ। गुप्त साम्राज्य के पतन के कारण निम्नलिखित हैं, देखिएगा। अयोग्य तथा निर्बल उत्तराधिकारी, शासन व्यवस्था का संघात्मक स्वरूप, उच्च पदों पर का आनुवंशिक होना, प्रांतीय शासकों के विशेषाधिकार, बाह्य आक्रमण, बौद्ध धर्म का प्रभाव। शासन व्यवस्था का संघात्मक स्वरूप। साम्राज्य में अनेक सामंती इकाइयां थी। गुप्तकाल के सामंतों में मौखरि, उत्तरगुप्त, परिव्राजक, सनकानीक, वर्मन, मैत्रक आदि के नाम उल्लेखनीय हैं। इन वंशों के शासक महाराज की उपाधि ग्रहण करते थे। स्थानीय राजाओं तथा गणराज्यों की स्वतंत्र को स्वतंत्रता दी गई थी। गुप्त शासक अनेक छोटे राजाओं का राजा होता था। सामंत एवं प्रांतीय शासक अपने अपने क्षेत्रों में पर्याप्त स्वतंत्रता का अनुभव करते थे। प्रशासन की यह सामंतीय व्यवस्था कालांतर में साम्राज्य की स्थिरता के लिए घातक थी। जब तक केंद्रीय शासक शक्तिशाली रहे तब तक वे दबे रहे, परंतु केंद्रीय शक्ति के निर्बल होने पर अधीन राजाओं ने स्वतंत्रता घोषित कर दी, जिसके फलस्वरूप गुप्त साम्राज्य का पतन हुआ। बाह्य आक्रमण, तो आक्रमणों में हूणों का आक्रमण विशेष रूप से उल्लेखनीय है। गुप्त शासकों का हूण संकट की ओर दृष्टिकोण बहुत बुद्धिमत्तापूर्ण नहीं रहा। स्कंदगुप्त ने हूणों को परास्त किया, लेकिन सिंधु घाटी को जीतकर उत्तर पश्चिमी सीमा को सुरक्षित करने का प्रयास नहीं किया। ठीक है, उसने केवल हूण संकट को कुछ समय के लिए टाल दिया। बार बार हूणों का आक्रमण होने के बावजूद भी गुप्त शासकों ने हूणों को रोकने की कोई ठोस व्यवस्था नहीं की। अतः गुप्त साम्राज्य में हूणों की घुसपैठ शुरू हो गई। एरण अभिलेख से पता चलता है कि हूण नरेश तोरमाण ने 500 ईस्वी के बाद इस प्रदेश को जीतकर अधिकार में कर लिया था और तोरमाण के पुत्र मिहिरकुल के काल में हूणों की शक्ति और अधिक बढ़ी। उसने नरसिंह गुप्त बालादित्य पर आक्रमण किया। मिहिरकुल हार गया, उसे बंदी बना लिया गया, लेकिन नरसिंह गुप्त बालादित्य की माता के कहने पर नरसिंह ने उसे छोड़ दिया, जो उसकी मूर्खता थी। बौद्ध धर्म का प्रभाव। प्रारंभिक गुप्त सम्राट वैष्णव धर्मानुयायी थे। वे चक्रवर्ती सम्राट बनने की महत्वाकांक्षा रखते थे। समुद्रगुप्त का आदर्श धरणी बंद तथा उसके पुत्र चंद्रगुप्त सेकंड का आदर्श कृतसन पृथ्वी विजय पृथ्वी विजय था, परंतु कुमारगुप्त प्रथम के समय से गुप्त परिवार पर बौद्ध धर्म की छाप पड़ने लगी। इस धर्म का परिणाम यह निकला कि अंतिम काल के गुप्त शासक पृथ्वी विजय के स्थान पर पुण्यार्जन की चिंता में लग गए।
उन्होंने अपने राज्य को चैत्यों और विहारों को सजाने में लगा दिया। इससे उनकी युद्ध प्रियता खत्म हो गई। छठवीं शताब्दी में हूण आक्रमण तथा आंतरिक कलह ने गुप्त साम्राज्य की स्थिति को अत्यंत कमजोर बना दिया। बुधगुप्त बुधगुप्त और नरसिंहगुप्त जैसे राजा बौद्ध धर्म के प्रभाव में डूब गए। इस समय भारत में अनेक नई नई शक्तियों का उदय हो रहा था। थानेश्वर में वर्धन, कन्नौज में मौखरि, कामरूप में वर्मन और मालवा में औलिकर वंशीय यशोधर्मन का उदय हुआ। इनमें यशोवर्मन गुप्त साम्राज्य के लिए अत्यंत घातक सिद्ध हुआ। उसने कुछ उसने गुप्त साम्राज्य का अधिकांश भाग अपने अधीन कर लिया था। गुप्त साम्राज्य का पतन प्राचीन भारतीय इतिहास की एक प्रमुख घटना थी। इसके साथ ही भारत का इतिहास विभाजन एवं विकेंद्रीकरण की दिशा में उन्मुख हुआ। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने स्कंदगुप्त के बाद के शासकों के बारे में और गुप्त साम्राज्य के पतन के कारणों के बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार हम आपको आगे के और भी वीडियो दिखाएंगे, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।